जब ट्वेल्थ क्लास पास करके आप पास आउट हुआ आईएससी बोर्ड से, मेरे को लगा मेरी English बहुत साउंड है। सब जगह से एक ही वर्ड सुनने को मिला मेरे को, MTI, you have an MTI, mother tongue influence. जब बहुत से लोगों को पता होता है इंटरव्यू के अंदर अगर कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे नहीं है, उस पैनल के सामने बैठ के बात करना, बोलना, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना, वो आपसे किताबी नॉलेज नहीं पूछेंगे। अगर आप UPSC क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपके पास सिक्स पिलर्स हैं।
अंग्रेजी में बात करो बिना डरे बिना शर्माए। Download Josh Talks English speaking app.
Hello friends, मेरा नाम Dr. Zeeshan है। मैं उत्तर प्रदेश के आगरा नाम के डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूं। आगरा ना कि इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में फेमस है। दोस्तों, मैंने UPSC के मल्टीपल अटेम्प्ट दिए, उसके अंदर मैंने मेंस भी क्वालिफाई किया, इंटरव्यू कॉल भी मिले मेरे को। मैंने UPSC के दो बार इंटरव्यू फेस किए 15-17 में। क्या रीजन रहते हैं, लाख कोशिशों के बाद भी, मेहनत करने के बाद भी, कहते आ, कह सकते हैं हम लोग यहाँ पर बहुत ज्यादा मेहनत की, दिन रात एक कर दिया, उसके बाद सिलेक्शन नहीं हो पाया। क्या रीजन था, उसके लिए जानेंगे मेरी छोटी सी कहानी। जो गलतियां हमसे हुई, आप लोग उस गलती को प्लीज ना दोहराएं। अगर बात करते हैं एकेडमिक बैकग्राउंड की, एकेडमिक बैकग्राउंड काफी साउंड रहा मेरा, काफी अच्छी स्कूलिंग हुई, ठीक है। टेंथ क्लास के बाद फादर का बिजनेस कोलैप्स कर गया। उसके बाद कंडीशन ये आ चुकी थी कि यहाँ पर स्कूल की फीस भी बहुत मुश्किल हो चुकी थी, पर फादर ने स्कूल नहीं छुड़ाया, पढ़ने दिया, बोला पढ़ो, क्योंकि उनको पता था education is the most powerful weapon. अगर आप कुछ नहीं कर पाए तो आपके पास एजुकेशन है, कहीं ना कहीं अच्छी जॉब कर सकते, किसी रेप्यूटेड पोस्ट पे पहुंच सकते हो। उस टाइम मेरे को UPSC के बारे में, एसएससी के बारे में, बैंक के बारे में मेरे को नहीं पता था जिस टाइम, क्योंकि मेरे के पास प्रॉपर गाइडेंस नहीं थी, कोई बताने वाला नहीं था, कोई गवर्नमेंट जॉब पर ये तो पता था सरकारी नौकरी होती है, पर क्या होती है मेरे को नहीं पता। मतलब अगर कह सकते हैं हम लोग यहाँ पर करियर को मैंने चूज नहीं किया, करियर ने मेरे को चूज किया। एम मोटिव कुछ और था, कुछ और करने का, पर बन गए टीचर। पर आज वही बात है कि अगर कहते हैं बड़े बुजुर्ग, अगर जो काम करो पूरी शिद्दत से करो, पूरी मेहनत लगन से करोगे तो आप उस काम के अंदर ही बहुत अच्छा अचीव कर सकते हो। और देखिए दोस्तों, आज मैं आपके सामने स्टैंड कर रहा हूं, यहां पर josh Talks जो इंडिया का बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, यहां आपके सामने खड़ा हूं। अब बात करते हैं हम यहां पर आगे कंपटीशन की। UPSC के मैंने एग्जाम दिए, इंटरव्यू फेस किए। इंटरव्यू के अंदर मैंने एक चीज, सबसे बड़ी चीज एक फील की वहां पर, वहां पर कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। Communication plays a vital role in the interview session. जब पांच लोगों का पैनल बैठा होगा आपके सामने, उसके सामने क्या नाम है, बहुत से बच्चे ऐसे देखे हैं, कहते हैं अल्ट्रा ब्रिलियंट, बहुत कुछ मालूम है, नॉलेजेबल, बट जब चार लोगों के सामने बैठेंगे, पांच लोगों के सामने, वो बोल नहीं पाते। उनके क्वेश्चन मतलब हर बड़ी में क्वेश्चन तक गलत कर जाते हैं।
वो चीज नहीं करनी। ये चीज, ये फेज मेरे सामने आया, मेरे सामने कब आया था? जब मैंने स्टार्टिंग की थी अपने कॉल सेंटर की जॉब से। सबसे पहला फेज मेरे सामने कम्युनिकेशन की दिक्कत मेरे सामने वहां आई पहली बार। जब ट्वेल्थ क्लास पास करके आप पास आउट हुआ आईएससी बोर्ड से, मेरे को लगा मेरी English बहुत साउंड है, मेरा कॉल सेंटर में सिलेक्शन हो सकता है। मैंने ट्राई किया दिल्ली में, गुड़गांव में, कन्वर्जेस, जेनपैक्ट, नाम सुनो आईबीएम कंपनीज में ट्राई किया, पर पहले कॉल में सब जगह से रिजेक्शन, रिजेक्शन हो गया। क्यों? रीजन क्या था? सब जगह से एक ही वर्ड सुनने को मिला मेरे को, MTI, you have an MTI, mother tongue influence. मतलब जो लोकल लैंग्वेज होती है वो आपके English में झलकती है, वहां सब लोगों ने यही बोला। मैंने कुछ नहीं किया अपने वर्बल कम्युनिकेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैंने क्या किया, जो मेरा पीजी पे रहता था वहां एक मिरर लेके आया, बड़ा वाला मिरर रखा। उस मिरर के अंदर कंडीशन थी, मैं सामने खड़ा होता था करीब दो दो तीन तीन घंटे लगातार खड़े होने के बाद अपने आई कांटेक्ट बनाता था मिरर से, और वहां पर जो क्वेश्चन मेरे से पूछे गए पिछले इंटरव्यू के अंदर, उन सारे क्वेश्चन को मैं सोचता था क्या बोलना है इसके अंदर, तो मैं प्रैक्टिस करता था खुद के साथ। There was no one other to help you, even though only you are the person who help themselves or ourselves. अब कंडीशन आई, जब इतनी प्रैक्टिस करी, मेहनत करी, तो एट लास्ट क्या हुआ, एक महीने तक प्रैक्टिस के बाद जब मैं गया कन्वर्जेंस कॉल सेंटर में, तो मेरा यहां सिलेक्शन हो गया। यही चीज आती है आपकी कंपटीशन के अंदर, जब बहुत से लोगों को पता होता है इंटरव्यू के अंदर अगर कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे नहीं है, आप बात नहीं कर पाते, आप बोल नहीं पाते, क्योंकि आपके सामने जो लोग पैनल बैठा होगा they are highly qualified panel. उस पैनल के सामने बैठ के बात करना, बोलना, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना, वो आपसे किताबी नॉलेज नहीं पूछेंगे। किताब में कुछ नहीं पूछते, क्योंकि मालूम है मेंस क्वालिफाई करके आया है, किताबी कीड़ा है, he is a big book worm, उनको मालूम है। वो आपसे आईक्यू लेवल के क्वेश्चन पूछेंगे, करंट अफेयर्स को आपकी पर्सनल लाइफ से अटैच करके क्वेश्चन पूछेंगे। उस टाइम हमारे पास इतने सेंसेस होना चाहिए, उस सेंस को सोच के कि इसने पूछा क्या सामने वाले बंदे ने, उसका रिप्लाई क्या करना है मेरे को। That is communication. उसके बाद अगर आप UPSC क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपके पास सिक्स पिलर्स हैं, सिक्स पिलर्स। उन सिक्स पिलर्स के बारे में बात करते हैं। वो सिक्स पिलर्स क्या है? सबसे पहले तैयारी करते समय आपको पता होना चाहिए सिलेबस, कि आपका सिलेबस क्या है। उसके बाद हमारे पास आता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। भैया सिलेबस देख लिया, ये ये सिलेबस टॉपिक आते हैं पेपर वन टू थ्री फोर में, ये सब आता है। फिर उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्री और मेंस के देखे, क्या मैं क्वेश्चन लगा पा रहा हूं या ये क्वेश्चन आते हैं, इसका सोर्सेस क्या है।
Previous year question. Third step would be the NCERT. NCERT अगर बेस आपका स्ट्रांग नहीं है बहुत ज्यादा तो दोस्तों सिक्स से ट्वेल्थ तक एनसीईआरटी पढ़ो जरूर। बेस स्ट्रांग है अगर तो स्कूल में पढ़ा, एकेडमिक्स अच्छा रहा है आपका, नाइन से ट्वेल्थ एनसीईआरटी पढ़ लो, काम हो जाएगा। NCERTs. Then the main main thing is that the answer writing और द ऑप्शनल सीरीज। ऑप्शनल 25 सब्जेक्ट्स हैं। बच्चे हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, बार बार कॉल आते हैं कि सर ऑप्शनल कौन सा सेलेक्ट करें। भाई कॉमन सी बात है, मेरा ऑप्शनल ज्योग्राफी है, मुझे मालूम है I am good at geography, और मेरे पास और, और ऑप्शनल ज्योग्राफी पढ़ाता भी हूँ मैं। ऑप्शनल ज्योग्राफी जब पढ़ाता हूँ फीडबैक भी हंड्रेड परसेंट क्लास का, जितना पढ़ाता हूँ सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट क्लास में फंस जाता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। यहाँ पर तो बहुत से बच्चे ऑप्शन लेते हैं, किसी का सोशियोलॉजी है, किसी का इकोनॉमिक्स है, किसी का बॉटनी है, किसी का एंथ्रोपोलॉजी है हमारे पास, तो सबके अलग अलग ऑप्शनल होते हैं। ऑप्शनल पेपर में पहले प्रीवियस क्वेश्चन देखो कि आप कितना कर पा रहे हो, क्या बेसिक्स पता है आपको। अगर सब ऑप्शन आपको बिल्कुल जीरो हो तो आप अपनी मर्जी से ये मत सोचना कि इस साल टॉपर का ऑप्शन हमारे पास एंथ्रोपोलॉजी वाला था, इस साल हिस्ट्री वाला था, मैं यही ऑप्शन लूंगा, टॉप कर दूंगा। ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि UPSC always plays a game with the student. वो अपना पैटर्न की स्पीड से चेंज करता है। आज ज्योग्राफी इजी आ गया, पेपर स्कोर यहां का बढ़ गया, कल पॉलिटी अच्छा आ गया तो पॉलिटी का स्कोर बढ़ गया, तो स्कोर किसी का भी बढ़ सकता है, ऐसी जरूरी नहीं है optional. Then answer writing is must. जैसे मेरे साथ दिक्कत क्या थी यहाँ पर, मेरा आंसर चेक करने वाला कोई नहीं था, मैं आंसर लिखता था, खुद ही चेक करता था, भाई मैं लिखूंगा मेरे हिसाब से वो सही होगा, मैंने बेस्ट लिखा है, अपना बेस्ट दिया है उसमें टाइम मैनेज करके। बट आपके पास आज इतने सारे सोर्सेज है आंसर राइटिंग चेक कराने के, आंसर्स आप क्या नाम है, आंसर राइटिंग इतनी स्ट्रांग होगी आपके पास, उसके बाद इंटरव्यू के मार्क्स इतने मैटर नहीं करेंगे, क्योंकि आपके पास मेन चीज है साढ़े सत्रह सौ, वन सेवन फाइव जीरो मार्क्स का मेंस होता है, टू सेवेंटी फाइव का इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू जैसे फॉर्मेलिटी अगर आपका मेंस अच्छा हो गया, पर मेरे साथ कंडीशन थी मेरा ज्योग्राफी ऑप्शन बहुत अच्छा हुआ, जीएस पेपर वन बहुत अच्छा हुआ, पेपर टू ठीक हुआ, पेपर थ्री एवरेज था, पेपर फोर की बात होती है सबसे कचरा, बकवास, कुछ नहीं था आता था जी, मींस एथिक्स, क्योंकि मैंने कहीं पढ़ा नहीं था। लोगों ने बोला, सजेस्ट किया भैया लेक्सिकन पढ़ो, बहुत अच्छे नोट्स हैं इसके अंदर, लेक्सिकन बुक से यहां से आ जाएगा, क्योंकि पेपर फोर में अब उस पेपर के जब हमने इसको एवरेज लगाया, एवरेज लगाने के बाद नंबर कम हो गए, पर इवन दो इंटरव्यू कॉल मिला। अब मेरे ऊपर पूरा बेस क्या था इंटरव्यू पे, कि इंटरव्यू में अच्छे नंबर मिल गए तो मैं सिलेक्शन ले जाऊंगा। नंबर ठीक आए थे, एवरेज थे, बहुत अच्छे नहीं बोलूंगा, बहुत बेकार नहीं बोलूंगा, बट फाइनल कट ऑफ के अंदर जो वैकेंसी होती है आठ सौ नौ सौ वैकेंसी, उसमें नाम नहीं आ पाया। ये मेरा अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर आपके पास देखो दिक्कत बहुत आती है कम्युनिकेशन की। मैंने ये सीखा कि आपको लाइफ के अंदर सक्सीड करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, हमेशा याद रखना three C's and three D's. What stands for these? Three D's means dedication, determination, devotion toward your studies. Three C's, courage, capability and calibre. अगर ये सब आपके पास है तो आप यहां पर सिलेक्शन जरूर ले सकते हो, क्योंकि UPSC is not a game of one और two day, it's a game of one year, two year.
कॉलेज आपका खत्म हुआ, बहुत से बच्चे इतने समझदार होते हैं, ट्वेल्थ के बाद प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं। तीन साल है उनके पास अपने आप आप को सुधारने के लिए, उन कमियों को सुधारने के लिए हमें क्या करना है। थ्री इयर्स, जब वो ट्वेंटी वन ईयर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो एग्जाम देते हैं। यही रीजन है उनके पास वहां पर उनका फर्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम निकलता है। उनका आपको लग रहा है फर्स्ट अटेम्प्ट है, बट एक्चुअली उसके पीछे बैक एंड पे मेहनत चार से पांच साल की होती है, क्योंकि छह महीने से सब आपको लग जाएंगे समझने में व्हाट इज यूपीएससी। तो कंडीशन आती है कि आपके पास आपको एग्जाम फाइट करना है, यहां पर आपको मेहनत यहां पर वाइसली करनी है। अगर मेहनत वाइसली नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा। दुनिया की मत सुनना कभी भी, लोग कभी नहीं चाहेंगे कि आप कुछ बनो। आपको करना क्या है यहां पर, सिर्फ अपनी मेहनत करनी है शांति से, बिना किसी को बताए हुए, कमरे में बंद होकर, पेरेंट्स को पता हो, मेहनत करो। मेहनत करने के बाद एग्जाम दो, क्योंकि हमें नहीं पता कि सामने वाले की इंटेंशन क्या है आपको लेकर। सामने वाला अच्छा, अच्छा दोस्त हो सकता है, और मैक्सिमम आपने देखा होगा कि दोस्ती दोस्त की काट करता है, ठीक है। इसलिए किसी को बताओ, प्रिपरेशन करो। आपके जो भी मेंटर हैं, गाइडर हैं, फिलोसफर हैं, उनकी हेल्प लीजिए, जिन्होंने कभी एग्जाम दिया है या इनको पैटर्न पता है एग्जाम का, या एग्जाम का टच रखते हैं, या कोई पहचान है काउंसिल में आपकी, उनसे थोड़ी सपोर्ट लेने के बाद आप खुद भी तैयारी कर सकते हो बैठकर। जीवन में हमारे पास किसी की लाइफ बिल्कुल फिक्स नहीं चलती, लाइफ में फ्लक्चुएशंस आते हैं। ऐसी मेरे जीवन में भी आए। जब वो जर्नी स्टार्ट हुई, जब मैं उस टाइम चला था कानपुर से, तो ट्रस्ट मी, मैं उस टाइम दो हजार रुपये उधार लेके चला था। कंडीशन ये आ गई थी लॉकडाउन फेज में। और आज कंडीशन ये है कि आज तीन साल बाद मेरे पास खुद का ग्रेटर नोएडा में फ्लैट है, पर्सनल परचेज किया हुआ, खुद की गाड़ी है, ठीक है। और आज आपके सामने स्टैंड करता हूं as renowned faculty of geography optional. तो दोस्तों, मेहनत से क्या नहीं हो सकता। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सोचते हैं कि मेरा ये चीज, मेरा, मेरा मोटिव ये है, मुझे यूपीएससी निकालना है, अगर नहीं निकला तो मैं लाइफ क्विट करता हूं, आगे कुछ है नहीं मेरे लिए। दोस्तों, आपने जो टारगेट चार साल का बनाया है, हो सकता है वो चीज आपकी आठ साल में पूरी हो, दस साल में पूरी हो। अगर आप पहले ही क्विट कर दोगे तो वो आठ साल दस साल बाद जो उसका आपको प्रॉफिट मिलने वाला है वो कैसे ले पाओगे। सो गाइस, नेवर क्विट। बस इतना ही कहना चाहूंगा कि मेहनत करो पूरी ईमानदारी से कि आपकी कामयाबी श्योर कर दे। यहीं मैं स्टॉप करता हूं आज का सेशन को। तो जय हिंद, जय भारत।
आप josh Talks देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप अपनी लाइफ और करियर को लेके सीरियस हो। और अगर आप गवर्नमेंट जॉब्स जैसे कि C G L, C H S L, C D S, C P O, C A P F, N D A जैसे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो English के बारे में भी सोच रहे होंगे।
रिटन, एप्टीट्यूड और स्पोकन तीनों की आवश्यकता होती है, चाहे एग्ज़ाम हो या इंटरव्यू, English तो ज़रूरी है ही। मैंने josh Talks के साथ मिलकर बनाया है English फॉर गवर्नमेंट जॉब्स का एक कोर्स, जिसमें मैं एग्ज़ाम्स में आने वाली English जैसे कि एप्टीट्यूड, वोकैबुलरी, कॉम्प्रिहेंशन, इसकी तो तैयारी करा ही रही हूँ, पर साथ ही साथ Spoken English प्रैक्टिस करने के लिए एक माहौल दे रही हूँ जहाँ आप बिना डरे बिना शर्माए अपनी English प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं मेरे साथ English सीखना तो आप ये कोर्स शुरू कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में दिए गए लिंक को क्लिक करें।